दोस्तो आज हम आपको एक ऐसे मंदिर के बारे में बताने जा रहे हैं जो अत्यांत्र चमतकारी है माना जाता है कि इस मंदिर की मिट्टी लगाने मातर से रोग दूर हो जाते हैं तो दोस्तों वाइ ये जानते हैं क्या रहस्य है इस मंदिर का आखेर कैसे यह चमतकार संबव हो पाता है भगवान की स्रधा के कई किस्से आपने सुने होंगे लेकिन जिस मामले के बारे में हम आपको आज बताने जा रहे हैं उसमें एक मंदिर में केवल मात्र मंदिर की मिट्टी को लगाने से ही रोगों से मुक्ति मिलती है यहाँ मामला है उत्तर पर्देश के हमीरपुर जगह का यहां मंदिर की मिट्टी को लेने के लिए लाखों की संख्या में लोग आते हैं यहां मंदिर है माँ भूनेश्वरी माता का माना जाता है कि इस मंदिर की मिट्टी लगाने से गठ्या बीमारी से निजात मिल जाती है तो चलिए जानते हैं कि आखिर क्या है इसके पीछे का रहस्य है इस मंदिर के बारे में वेग्यानिकों का कहना है कि यहां के मंदिर की मिट्टी में सल्फर की मातराज जादा पाए जाती है यह कोई चमतकार नहीं एक रसाइनिक एलिमेंट के कारण लोग यहां रोगों से मुक्ती पाते हैं यह मंदिर हमीरपूर से 11 किलो मेटर दूर कालपी मार्ग इस्तीत जलोकर गाउं में है इस मंदिर को भूया रानी के नाम से भी जाना जाता है इस मंदिर में एक सुरोवर भी है गठ्या रोग से पिडिट लोगों को पहले मंदिर के पास बने सुरोवर में सनान करना पड़ता है और फिर मंदिर के पीछे नीम के पेड़ के नीचे मिट्टी लगा कर लोग गठ्या रोग से छुटकारा पाते है मानिता है कि यहाँ अनुष्ठान बिना खाये पिये ही करना होता है बाद में मंदिर के सामने गोबर के कंडे में आटे की भोरिया बना कर खाये जाता है भोरिया घी और गुड के साथ खाने का रिवाज है तो दोस्तों उमीद है आपको हमारी यहाँ जानकारी पसंद आई होगी प्लीज हमारे चैनल को अवज़ से सब्सक्राइब करें